Hi guys, welcome to Edu ketan. Guys आज एक नए टॉपिक के साथ आए हैं, इसमें 5G Technology को डिस्कस करेंगे। GS paper section 1, section second का जो टॉपिक है करंट अफेयर BPSC का, MAINS का, और जो एक तरह से कह सकते हैं science and technology paper second का, जीएस पेपर सेकेंड का जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी का है, वो दोनों एक्सेप्ट एस्पेक्ट्स को कवर करेगा ये टॉपिक, चाहे वो करंट का हो या फिर साइंस एंड टेक्नोलॉजी को। तो आप लोग पेपर और पेन लेकर बैठिएगा और अपना नोट्स बना लीजिएगा फ्रेंड्स। ओके फ्रेंड्स, वीडियोज़ को पूरा देखा कीजिए और प्लीज़ फीडबैक दिया कीजिए, कैसा लगता है नहीं लगता है, ताकि मैं अपने आप को इम्प्रूव कर पाऊँ, इम्प्रूव कर सकूँ। ओके, तो शुरू करते हैं फ्रेंड्स साइंस एंड टेक्नोलॉजी इस टॉपिक को, 5G Technology को। इसमें अन्य टॉपिक की तरह ही हम हर एक एस्पेक्ट्स को देखेंगे, इंट्रोडक्शंस, फिर बॉडी, बॉडी में इसके ये क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, क्या एडवांटेज होगा, क्या डिसएडवांटेज होगा, और इंडिया प्रिपेयर है या नहीं है, फिर इंडिया में क्या क्या चैलेंजेज है इसको अभी इंप्लीमेंट करने से, उसके बाद वे फॉरवर्ड और फाइनली कंक्लूजन। ओके फ्रेंड्स, ये सारी, सारे एस्पेक्ट्स पे चर्चा होगी इस टॉपिक में, तो आप लोग ध्यान से सुनिए और पूरी वीडियो को देखिए। आप, आ, आप लोगों को बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी और आप लोगों की समझदारी भी बढ़ेगी। और आगामी MAINS की जो परीक्षा होने वाली 66TH BPSC का, उसमें प्रोबेबिलिटी ऐसा माना जा रहा है कि ये सवाल पूछा जाए, और नहीं भी पूछा जाए तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी का आपका बेस बहुत अच्छा हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, शुरू करते हैं। और नया कोई टॉपिक आता है तो BPSC या फिर किसी भी एग्जाम में वो चर्चा में रहता है और पूछ भी लिया जाता है। तो शुरू करते हैं फ्रेंड्स। अब इंट्रोडक्शन से में देखेंगे कि 5G Technology होता क्या है। तो सबसे पहले आप इस एक बात का ध्यान रखिएगा, मतलब पूरे विश्व में, पूरे वर्ल्ड में या पूरे ब्रह्मांड में अगर 5G Technology को सबसे पहली कोई कंट्री इंप्लीमेंट की थी तो अप्रैल 2019 में। कब? अप्रैल 2019 में साउथ कोरिया ने इस टेक्नोलॉजी को इम्प्लीमेंट की। कौन कौन कंट्री की थी? अप्रैल 2019 में साउथ कोरिया ने इसको 5G Technology को इम्प्लीमेंट की। ओके, और ये 5G Technology जो है फ्रेंड्स, वो 4G Technology का नेक्स्ट वर्जन है। फोर जी, फोर जी के बाद 5G आया, तो जी यहाँ जनरेशन हो जाएगा, तो फोर जन, फिफ्थ जनरेशन है, फोर्थ जनरेशन अभी हम लोग यूज कर रहे हैं, इंडिया में अभी फाइव जनरेशन आया नहीं। उसके बाद इसका ये इंट्रोडक्शन में ये बताया गया है कि इसका डाउन अप अपलोड और डाउनलोड का स्पीड्स होगा वो फोर जी से ज़्यादा फास्ट होगा। उसके बाद ये मल्टी जीपीएस डेटा जो होगा पीक रेट, उसके बाद ये अल्ट्रा लो लेटें-, लो, लो लेटेंसी और massive capacity and more uniform user experience होगा। लेटेंसी मतलब होता है फ्रेंड टाइम डिले, तो टाइम डिले को ये कम करेगा, पीक रेट इसका हाई होगा, ज़्यादा जीपीएस का, जीबीपीएस का डेटा को ये ट्रांसफ़र करेगा और यूज़र एक्सपीरियंस अच्छा होगा, इसका यूज़र अनुभव भी अच्छा होगा। उसके बाद आगे है कि फ्रेंड्स, मतलब ऐसा माना जाता है कि 5G Technology को यूज करके 2 से 20 जीबी के बीच का रेंज का डेटा हम लोग यूज कर सकते हैं, जीबीपीएस। ओके, 2 से 20 जीबीपीएस डेटा का इस्तेमाल किया जा सकता है 5G Technology को यूज करके। तो ये फ्रेंड्स, ये तो इंट्रोडक्शंस में था, आप लोग देख लीजिएगा, थोड़ा पीपीटी को रोक कर भी पढ़ लीजिएगा, क्योंकि अगर हर एक लाइन को पढ़ूंगा तो फिर वीडियो लंबा हो जाएगा। मैं समझाने का कोशिश करूंगा कि क्या फ़ायदा हो सकता है, नहीं हो सकता। अब फ्रेंड्स ये कहा जाता है कि Five G technology जो है ना, उसको यूज करके हम किस किस मतलब इसका एप्लीकेशंस क्या होगा। एप्लीकेशंस मीन्स फ्रेंड्स इसको किस किस चीज़ में हम यूज कर सकते हैं। ओके, इसका इस्तेमाल कैसे किया जा सकता है या फिर इसके इस्तेमाल से क्या क्या चीज़ सही हो सकती है। जैसे कि आपको पता होगा कि आईओटी इंटरनेट ऑफ थिंग्स हो गया, उसके बाद ड्राइवरलेस कार हो गया, या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में, एग्रीकल्चर डेवलपमेंट में, हेल्थ केयर में, उसके बाद टेली सर्जरी में, बहुत सारी ऐसी डायमेंशंस हैं, मेडिकल फील्ड में बहुत सारी ऐसी डायमेंशंस हैं जहां हम इस चीज़ को यूज कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, इससे एक तरह से एक ऐसा इंटरकनेक्टेड नेटवर्क तैयार हो सकता है फ्रेंड्स, जो मतलब ऑब्जेक्ट एंड डिवाइस कह सकते हैं, कंट्रोल मशीन कह सकते हैं, जो आपस में एक दूसरे से कनेक्ट हो सकता है। Object to object, machine to machine, आपस में एक दूसरे के साथ कनेक्शन एस्टेब्लिश कर सकता है। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद ये बता रहा है कि ये जो है ना, मतलब फ्रेंड्स आगे का जो पॉइंट्स है उसमें देखेंगे कि it will deliver new level of performance and efficiency that will empower the new user experience and connect new industries. मतलब एक तरह से यूजर का एक्सपीरियंस बेटर होगा और नए नए इंडस्ट्रीज भी का सेटअप होगा, या फिर नए नए इंडस्ट्रीज का डायमेंशंस भी अलग अलग प्रकार का जो अलग अलग डायमेंशंस के इंडस्ट्रीज या फिर फैक्ट्रियाँ लगाई जाएगी, फिर अलग अलग डायमेंशंस की टेक्नोलॉजीज पे काम होगा अलग अलग डायमेंशंस का। जैसे कि अभी हम इंटरनेट ऑफ थिंग्स पढ़ते हैं, डेटा एनालिटिक्स पढ़ते हैं, बिग डेटा पढ़ते हैं, या फिर ड्राइवरलेस कार के बारे में बात होते रहती है, या फिर सोचते हैं टेली सर्जरी मतलब ऑनलाइन टेली सर्जरी की बात होती है, या फिर एग्रीकल्चर्स में कैसे रिफॉर्म लाए, या फिर हेल्थ सेक्टर में कैसे रिफॉर्म्स लाए, एजुकेशन सेक्टर में कैसे रिफॉर्म्स लाए। तो इन सभी रिफॉर्म्स के फील्ड में ये डेटा 5G technology का जो डेटा है वो बहुत ही ज़्यादा मदद करेगा और एक तरह से बहुत हेल्पफुल साबित होने वाला है। ओके फ्रेंड्स, अब है आगे केस में इसके पास हाई स्पीड्स होगा, इसकी रिलायबिलिटी, हाई रिलायबिलिटी होगी, लो लेटेंसी नेटवर्क होगा, मतलब जो डिले होता है ना, जैसे कि अब इतना डेटा ये फास्ट होगा कि लेटेंसी रेट इसका बहुत ही ज़्यादा कम हो जाएगा। लेटेंसी मतलब विलंब कम होगा इस डेटा को इस्तेमाल करने के बाद कोई काम करने में। ओके, उसके बाद ऐसा कहा जाता है कि 5G technology use करने के बाद एक तरह से इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशंस का जो चौथा मतलब चौथा इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन होने वाला है टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में। ओके फ्रेंड्स, चौथा इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन होने वाला है। ओके, औद्योगिक क्रांति। उसके बाद आगे के पॉइंट में है फ्रेंड्स कि 5G एक तरह से इमर्जिंग टेक्नोलॉजी है जो कि बैकबोन कह सकते हैं किसी भी इंडस्ट्रीज का, जैसे कि आईओटी हो गया, मशीन टू मशीन कम्युनिकेशन हो गया। उसके बाद अलग चीज़ें भी है जैसे ड्राइवरलेस व्हीकल्स हो गया, टेली सर्जरी हो गया, रियल टाइम डेटा एनालिटिक्स हो गया। इन सब चीज़ों के लिए एक बैकबोन का काम करेगा। किन सब चीज़ों के लिए बैकबोन का काम करेगा? जितने भी इमर्जिंग इंडस्ट्रीज है जैसे आईओटी, इंटरनेट ऑफ थिंग्स हो गया, ड्राइवरलेस कार हो गया, रियल टाइम डेटा एनालिटिक्स हो गया, बिग डेटा हो गया, उसके बाद टेली सर्जरी हो गया, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया, एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया, जितने भी इमर्जिंग इंडस्ट्रीज़ है इन सभी फील्ड में उसके लिए बैकबोन का काम करेगा। उसके लिए एक तरह से फंडामेंटल लेयर के तरह या फाउंडेशंस के तरह ये काम करेगा। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद है कि 5G technology friends transport infrastructures को मोर एफिशिएंट बनाएगा, ज़्यादा रिलायबल बनाएगा, एफिशिएंट बनाएगा, एक तरह से यूज़र फ्रेंडली बनाएगा ताकि लोग अत्यधिक से अधिक अत्यधिक इस्तेमाल करें और जल्दी से जल्दी कामों को करे। ओके, ये व्हीकल टू व्हीकल और vehicle to infrastructures, communications, making driverless car among other things reality. Okay, जैसे vehicle to vehicle to vehicle, infrastructures, communication, driverless cars and other among others, इन सब चीज़ों को ये आसान बनाएगा और इन सब चीज़ों के लिए एक तरह से प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करवाएगा। ओके फ्रेंड्स, अब आगे की चीज़ों में देखते हैं फ्रेंड्स, ये कहा जाता है कि 5G technology है ना फ्रेंड्स, वो वायरलेस टेक्नोलॉजी ऐसा मतलब फर्स्ट टाइम माना जाता है कि across new sectors of the economy, चाहे वो मतलब इस प्रकार का टेक्नोलॉजी पहली बार लोग एक्सपीरियंस करेगा या फिर जितने भी इंडस्ट्री इंडस्ट्री सेक्टर है या फिर न्यू सेक्टर ऑफ इकोनॉमी जैसे industrial to commerce, education, health care, agriculture, finance and social sectors में, इसमें ये बहुत ज़्यादा मददगार साबित होने वाला है या फिर उसमें एक तरह से रिवोल्यूशंस आ जाएगा, क्रांति आ जाएगी, इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशंस आ जाएगा और उसको एक बेटर प्लेटफॉर्म और डायनेमिक प्लेटफॉर्म मिलेगा जहाँ से वो अपनी चीज़ों को आगे बढ़ा सकता है। उसके बाद आगे के लाइन में लाइन में friends, it will be enable the implementation of a sensor. अब सेंसर का इस्तेमाल को भी इनेबल कर सकता है। Embedded the network that will allow real time relay of manufacturing, consumer durable and agricultures. एक तरह से रियल टाइम जो होता है ना, रियल टाइम डेटा हो गया या फिर रियल टाइम जो सिनेरियो है उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए ज़्यादा इम्प्लीमेंट ज़्यादा इम्प्लीमेंट करने के लिए मदद करेगा या फिर एग्रीकल्चर सेक्टर्स में कुछ ऐसा रिफॉर्म हो उसके लिए मदद करेगा फ्रेंड्स। अब आगे देखते हैं friends, advantages of 5G application हो गया फ्रेंड्स, सब एडवांटेज पढ़ते हैं। वो तो एप्लीकेशन था फ्रेंड्स कि किस फील्ड में उसका कैसा इस्तेमाल होगा। अब एडवांटेज है कि 5G technology को इस्तेमाल करने के बाद हम लोग को क्या क्या फ़ायदा है, फ़ायदा मिल सकता है और फिर किन किन चीज़ों पे हम लोग एडवांसमेंट, किन किन चीज़ों में एडवांसमेंट हो सकता है और विकास हो सकता है, उस चीज़ों के बारे में बात की गई है फ्रेंड्स। देखते हैं फ्रेंड्स कि 5G technology के यूज के बाद ऐसा माना जाता है कि मोबाइल ब्रॉडबैंड जो है उसका हाई कवरेज रिक्वायरमेंट जो होगा वो पूरा हो जाएगा, हाई कवरेज रिक्वायरमेंट्स पूरा हो जाएगा। मोबाइल ब्रॉडबैंड का जो भी नेटवर्क हम लोग इस्तेमाल करते हैं उसका हाई कवरेज रिक्वायरमेंट्स पूरा हो जाएगा। ये हाई डाउनलोड और अपलोड स्पीड्स प्रोवाइड करवाएगा। उसके बाद डाइवर्सिफाइड सर्विसेज देगा जिसके पास पोटेंशियली एक तरह से स्पेक्ट्रल जो भी सर जो भी डाइवर्सिफाइड सर्विस सर्विस होगा उसको उसका एफिशिएंसी बहुत ही ज़्यादा होगा, स्पेक्ट्रल एफिशिएंसी देगा। ओके फ्रेंड्स, उसकी एफिशिएंसी थोड़ा सा बेटर हो जाएगा। उसके बाद जो 5G network का हाई स्पीड डेटा होगा फ्रेंड्स, वो क्लाउड सिस्टम या फिर स्ट्रीम सॉफ्टवेयर अपडेट्स, म्यूजिक और नेविगेशन डेटा में मदद करेगा। ओके, इन सब चीज़ों में ये मदद करेगा।
आगे देखते हैं फ्रेंड्स। उसके बाद ये कहा जा, जा रहा है कि ये इनकॉर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में भी इनकॉर्पोरेट करेगा, उसमें भी मदद करेगा, जो हम हम लोग के डेली लाइफ के थिंग्स में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का भी इस्तेमाल में जो ये काफ़ी मदद मदद करेगा, और उसके इस्तेमाल में या फिर उससे रिलेटेड इंडस्ट्री डेवलपमेंट में इसका बहुत ज़्यादा योगदान हो सकता है। उसके बाद ऐसा कहा जाता है कि ये जो इंटरनेट ऑफ थिंग्स है उसके इंडस्ट्रीज या फिर उसके इकोसिस्टम्स को भी फैसिलिटेट कर सकता है। उसके बाद ये डिजिटल ग्रोथ ऑफ कंट्री, मतलब डिजिटल ग्रोथ ऑफ कंट्री जो होगा, डिजिटल इको डिजिटल ग्रोथ से जो कंट्री का इकोनॉमी जनरेट होगा उसमें भी ये हेल्प करेगा। ओके, डिजिटल ग्रोथ से जो कंट्री का इकोनॉमी जनरेट होगा उसमें भी ये हेल्प करेगा और उसमें भी मदद करेगा। ओके फ्रेंड्स, अब कुछ डिसएडवांटेजेस हैं कि अब चलो ठीक है, किसी चीज़ का दो एस्पेक्ट्स होता है, अच्छाई और बुराई। तो साइंस है तो प्रोज और कॉन्स तो होना ही है फ्रेंड्स, तो प्रोज और कॉन्स तो होना है, तो प्रो प्रोज देख ले तो अब कॉन्स भी देख लेते हैं, डिसएडवांटेज भी देख लेते हैं। ये कहा जाता है कि जो super high frequency of five G network है फ्रेंड्स, वो मतलब सिर्फ जब क्लियर डायरेक्ट एंटीना से लेकर जिस डिवाइस, जो जैसे कोई एंटीना होता है फ्रेंड्स, एंटीना होता है ना, जो सिंगल टावर्स वगैरह लगाते हैं, उस टावर से जब तक डायरेक्ट डिवाइस में सिग्नल्स नहीं जाएगा, जो रिसीविंग डिवाइस होगा उसमें डायरेक्ट सिग्नल नहीं जाएगा, तब तक ये एफिशिएंट वे में काम नहीं कर पाएगा, तब तक ये एफिशिएंटली काम नहीं कर पाएगा। तो इस वजह से जो फ्रीक्वेंट जो सिग्नल्स वगैरह होगा वो सिग्नल्स कम कम दूरी पे लगाया जाएगा, या फिर एक तरह से कह सकते हैं अभी जिस प्रकार का फोर जी जब हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसमें सिग्नल्स की दूरी थोड़ा दूर दूर पे है या फिर टावर की दूरी दूर दूर पे भी है तो सिग्नल्स आसानी से मिल जाती है। लेकिन फोर जी में ऐसा नहीं होगा, टावर बहुत ही क्लोज लगाया जाएगा, क्लोज विसिनिटी में लगाया जाएगा, एक पार्टिकुलर एरिया में एक टावर को एस्टेब्लिश किया जाएगा, जिस वजह से उस एरिया के जो मोबाइल डिवाइसेज होंगे उसमें डायरेक्ट सिग्नल्स मिल पाएगी। उसके बाद ये कहा जाता है इसका जो हाई फ्रिक्वेंसी जो होता है फ्रेंड्स, वो ह्यूमिडिटी, रेन एंड फिर अदर ऑब्जेक्ट से ईजिली एक तरह से एब्जॉर्ब्ड हो जाता है, जिसके वजह से मतलब जिस वजह से वो ज़्यादा दूर तक ट्रैवल नहीं कर पाती है, क्योंकि ह्यूमिडिटी, रेन या फिर क्लाउड्स जो होता है, मॉइस्चर्स होता है, वो इसको ईजिली एब्जॉर्ब कर लेता है, फिर ईजिली आसानी से अवशोषित कर लेता है, अपग्रहण कर लेता है, जिसकी वजह से ये ज़्यादा दूर तक ट्रैवल नहीं कर पाती है। ओके, नहीं कर पाएगी फ्रेंड्स। उसके बाद एक चीज़ है कि it is for the reason that we can expect lots of the strategically placed antennas to support 5G, either really small ones in either, मतलब ऐसा बोला जाता है कि बहुत ज़्यादा एंटीनाज हमें लगाना पड़ेगा किसी पार्टिकुलर सिटीज़ के लिए अलग से, मतलब अगर किसी सिटीज़ को कवर अप कर रहे हैं तो सिटीज़ में कोई क्लोज अलग अलग विसनिटी है या फिर अलग अलग एरिया है, तो प्रत्येक एरिया में एक एक एंटीना या फिर एक एक टावर लगाना पड़ेगा, एक एक नेटवर्क टावर लगाना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि एक नेटवर्क टावर दो तीन एरिया को कवर अप कर पाएगा, इससे ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा, जिस वजह से इंफ्रा इंफ्रास्ट्रक्चर्स का दिक्कत है फ्रेंड्स। तो उसके बाद ये ये भी कह रहा है कि There also there will also probably be many repeating stations to push the radio waves as far as, मतलब ऐसा बोला जाता है कि बहुत सारे रिपीटिंग स्टेशंस को लगाया जाएगा जिसकी वजह से जो शॉर्ट रेंज वेव्स होगा उसको लोग लोग जैसे कि एक बार इस सिग्नल से गया तो बीच में कोई ऐसा रिपीटिंग स्टेशन होगा जहाँ से वो फिर दूसरे उस सिग्नल्स को पुश करेगा तो फिर दूसरे नेटवर्क टावर तक पहुँच पाएगा। इस प्रकार की व्यवस्थाएँ करनी पड़ेगी इस चीज़ों के तहत, ओके, फाइव जी टेक्नोलॉजी के तहत फ्रेंड्स। उसके बाद चैलेंजेज है फ्रेंड्स कि अब चैलेंजेज क्या है अभी जो जिस प्रकार से लोग डेटा को अगर यूज करेगा या फिर फाइव जी टेक्नोलॉजी को इंडिया में यूज करेगा या फिर इंप्लीमेंट करेगा तो क्या क्या चैलेंजेस हो सकता है। अब ये कहा जाता है कि the promised speed of five G technology five G is difficult to achieve considering the incompetent technological support in the most part of the world. मतलब अब पूरे देश में या पूरे विश्व में इस प्रकार की समस्याएं हैं कि जो स्पीड फाइव जी प्रोवाइड करेगा वो उसको प्राप्त करने के लिए अभी थोड़ा सा चैलेंजेज है, उसको अभी इस लेवल पे या फिर इस इंफ्रास्ट्रक्चर पे प्राप्त नहीं किया जा सकता है, उसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर में बहुत बड़ा बदलाव लाने की ज़रूरत है, ओके। उसके बाद ओल्ड डिवाइसेस को रिप्लेस करके न्यू फाइव जी डिवाइसेस का डिवाइसेस भी आएगा, जिसके वजह से भी अब इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत ज़रूरत होगा और फिर बहुत सारे लोगों को मतलब उसके लिए पैसे की ज़रूरत होगा और फिर एक तरह से कह सकते हैं इन्वेस्टमेंट्स होना चाहिए और फिर पैसे की प्रॉब्लम है तो वहाँ तक नहीं पहुँच सकता है, ओके। इंडिया जैसे लो इनकम कंट्रीज़ में थोड़ा मुश्किल हो जाएगा क्योंकि सभी के पास फोर जी नेटवर्क्स वाला फ़ोन अभी यूज़ कर रहा है तो उसको फिर रिप्लेस करके फाइव जी नेटवर्क्स वाले खरीदेंगे। तो उसके बाद बोला था in in India average download speed is nine point two M B P S which is very less. मतलब इंडिया में तो nine point one two M B P S है स्पीड्स, जो कि विश्व के तेईस दशमलव पाँच चार एम बी पी एस से बहुत ही कम है, ओके फ्रेंड्स। उसके बाद ये बोला जाता है कि नंबर इंडिया में जो है नंबर्स ऑफ यूज़र है वो इस प्रकार के चैलेंजेस शिफ्ट मतलब होगा दिक्कत कि उनके पास जो फोर जी नेटवर्क्स का फ़ोन है या फिर एक तरह से broadband consumption and subsequent network congestion होगा तो उस फ़ोन को चेंज करेंगे तो फिर उनके साथ भी ये एक तरह से कह सकते हैं डिवाइस ऑपरेटेबिलिटी का प्रॉब्लम हो सकता है, ओके फ्रेंड्स। उसके बाद चैलेंजेस में है फ्रेंड्स कि जब four G to five G shift करेंगे तो इंफ्रास्ट्रक्चर्स को बदलना पड़ेगा, भैया इंफ्रास्ट्रक्चर्स को बदलना ही पड़ेगा, उसके अलावा कोई दूसरा उपाय है नहीं। उसके बाद फाइव जी टेक्नोलॉजी है फ्रेंड्स, वो बेसिक विदाउट बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे कि स्टैंडर्ड सर्वर्स हो गया, ओपन एप्लीकेशंस हो गया, प्रोग्राम हो गया, प्रोग्राम इंटरफेस हो गया, एप्लीकेशन प्रोग्राम इंटरफेस हो गया, इन सब के वजह से ये नहीं चल पाएगा। तो इन लोगों इन सब चीज़ों पे भी ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा। उसके बाद है friends transition experience from one technology generation to another is not a very good as one as has to buy whole another phone to start using latest cellular technology thereby creating financial liability. अब ये कह रहा है कोई पैसे के अभाव में नया फ़ोन नहीं खरीद पाएगा, जिसके वजह से नया एक्सपीरियंस उनको जनरेट नहीं हो पाएगा। तो ये सब फ्रेंड्स जो है चैलेंजेस है इंडिया में, एक तरह से पैसे के अभाव है, इंफ्रास्ट्रक्चर्स का दिक्कत है, खुद का उनका रेगुलेटरी सेटअप सही नहीं है, इन सब पॉइंट्स को हम लिख सकते हैं। उसके बाद आगे के वे फॉरवर्ड में है कि इंडिया को क्या क्या सुधार करना चाहिए। एक तो पहला नंबर जो रेगुलेटरी सेटअप्स है, जो चेंजेज है उसको लाना पड़ेगा, नहीं तो क्योंकि साइबर क्राइम एक क्राइम का भी खतरा हो सकता है।
रेगुलेटरी फ्रेमवर्क को भी ये इनको चेंज करने की ज़रूरत है, उसमें थोड़ा सा बदलाव लाने की ज़रूरत है ताकि वो 5G Technology जिस पेस से चलेगा उस पेस से वो काम कर पाए। उसके बाद है कि there is a need to set up universal standard and procedure for seamless integration of service and infrastructure under 5G। अब कह रहा है कि स्टैंडर्ड प्रोसीजर्स की ज़रूरत है, सी उसके बाद जो इंफ्रास्ट्रक्चर्स का सीमलेस इंटीग्रेशन है उन और सर्विस का जो इंटीग्रेशन होगा उसको सीमलेस बनाना पड़ेगा, उस प्रोसीजर्स का सेट सेटअप करना पड़ेगा। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद कहता है India need to invest in research and development. अब 5G Technology
जो डेटा हम लोग इस्तेमाल करने वाले हैं, जो टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करेंगे, उसमें इंडिया को इन्वेस्टमेंट और रिसर्च की ज़रूरत है, डेवलपमेंट की ज़रूरत है, क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर्स की ज़रूरत है, मतलब क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर्स का डेवलपमेंट का ज़रूरत है। इन सब चीज़ों को ज़रूरत है ताकि वो अपने टेक्नोलॉजी को इंडे इंडिजनाइज कर सके। ये सब है फ्रेंड जो अभी हमने चैलेंजेज में डिस्कस किया, वे फॉरवर्ड में डिस्कस किया। तो ये 5G Technology का जो एस्पेक्ट्स है फ्रेंड्स वो मैंने कवर अप किया है। आप लोग वीडियो को देखते रहिए, करेंट्स के सारे टॉपिक कवर अप करवाया जा रहा है। जीएस पेपर फर्स्ट का ऑलमोस्ट टॉपिक्स हो गए हैं, कुछ ही टॉपिक्स बचे हैं जिस पे वीडियोस बना बना कर अपलोड किया जा रहा है। तो प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को देखते रहिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए फ्रेंड्स। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स, तब तक के लिए धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।